Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
हेलो स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन दिया है कि tuning fork ए कोई tuning fork है ए जिसकी फ्रीक्वेंसी कितना है 384 hertz, gives six beat in two second. दो सेकेंड में कितने बीट देता है? Six beat. Okay, when sounded with another tuning fork B, जब उसको किसी अनदर tuning fork B के साथ क्या किया जाता है, साउंड किया जाता है, तब कह रहा है what could be frequency of B, B की फ्रीक्वेंसी क्या हो सकती है, what could be. Okay, तो क्या हो सकती है? तो सबसे पहले हम जानते हैं कि जो tuning fork होता है, ये जो बी, ये कितना बीट पर सेकेंड दे रहा है, तो number of beats per second, per second कितने आएंगे, ये आएगा सिक्स बाई टू, कितने, थ्री बीट्स। ओके, तो v1 one minus we to की वैल्यू हमारा कितना दिया हुआ है, थ्री दिया हुआ है। ओके, तो अब हमारी जो v2 की वैल्यू होगी, ये हमारा, ये क्या है, फ्रीक्वेंसी में डिफरेंस दिया है v1 one minus we to. तो जो अदर फ्रीक्वेंसी है, ओके, ये नंबर ऑफ बीट्स मतलब फ्रीक्वेंसी में डिफरेंस ही होता है जनरली। तो जो B है हमारा, B की फ्रीक्वेंसी क्या हो सकती है, now possible, possible frequency of B, possible frequency of B क्या पॉसिबल हो सकती है, या तो थ्री ग्रेटर होगा या थ्री लेस होगा। तो हमारे पास दो कंडीशन मिलेगी। ओके, तो जो हमारा v2 होगा ये क्या आ सकता है, ये आ सकता है हमारे पास 384 प्लस थ्री, और v2 की वैल्यू क्या हो सकती है, 384 माइनस थ्री, तो ये कितना आ जाएगा 387 हर्ट्ज, और ये कितना आ जाएगा 381 हर्ट्ज। ओके, तो हमारा जो बी सोर्स है उसकी पॉसिबल फ्रीक्वेंसी क्या हो सकती है, 387 हर्ट्ज हो सकती है या 381 हर्ट्ज हो सकती है। ओके, तो यही दोनों पॉसिबल वैल्यूज यहाँ पे क्या है, पॉसिबल है फ्रीक्वेंसी के, किसकी, बी के। ओके, तो अब यहाँ मैं एग्जैक्ट नहीं बता सकते हैं कि कौन सी एक ही होगी, उसके लिए हमें क्या करना होगा, एक और मतलब कुछ और इसको सिंप्लीफाई करना होगा, बट पॉसिबिलिटीज़ क्या हो सकती हैं, यही दोनों हो सकती हैं, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती है। ओके।